दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Englishaniyat पर। और आज है हमारा figure of speech सीरीज का चौथा वीडियो यानी फोर्थ पार्ट। इससे पहले की वीडियोस में हमने personification, simile, metaphor, oxymoron, onomatopoeia, alliteration, climax, anti climax, hyperbole, इन सब चीज़ों को हमने डिस्कस कर रखा है। अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो playlist में आपको इस चीज़ की सारी वीडियोस मिल जाएंगी अच्छे से बनी हुई, आप वहाँ पर जाकर के देख सकते हैं। तो बिना किसी देरी के आज शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं पन, Paradox और Antithesis का। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप english competitive exam की तैयारी कर रहे हो जो कि english literature की हो या फिर english literature से जुड़े किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो तो एक बार प्लीज़ playlist ज़रूर चेक करें। आपके लिए वहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाएंगी। और आपको जो भी वीडियोज़ देखने हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, वो मैं देख करके उस पर वीडियो बना दूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का अपना ये वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं पुन से। इसको कुछ लोग पन भी बोलते हैं, कुछ लोग पुन भी बोलते हैं, तो वो प्रोनाउंसिएशन आपके ऊपर, आप क्या बोलना चाहते हैं, दोनों प्रोनाउंसिएशन सही है। तो हम इसको फ़िलहाल पुन पढ़ेंगे। तो a pun is a play upon words. In it words are used in such way that different meanings create humour, admiration और सरप्राइज। यानी कि पुन क्या होता है, ये प्ले अपॉन वर्ड्स है, यानी कि शब्दों के साथ खेलना होता है। इसमें इसमें जब भी हमको दिखेगा ऐसा लगेगा कि आगे पीछे कुछ शब्दों को करके ऐसा खेला गया है, जिससे कि क्या होता है, एक अलग डिफरेंट मीनिंग हमको दिखता है जो कि ह्यूमर क्रिएट करता है, यानी कि हमको हंसी आती है इसको पढ़कर, या फिर एडमिरेशन क्रिएट करता है, या फिर सरप्राइज क्रिएट करता है। ठीक है, तो इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल दिया हुआ है, पहला एग्जाम्पल है, is life worth living that depends upon the liver. क्या ये ज़िंदगी जीने लायक है, ये हमारे लीवर पर डिपेंड करता है। अब यहाँ पर बहुत ही हंसी वाली बात यह है कि यहाँ पर लिविंग को लेकर के लिविंग का रेफरेंस लीवर से दिया गया है। अब हमको समझ में आता है कि लीवर क्या होता है, हमारे ऑर्गन का एक पार्ट है लीवर, है ना। लेकिन यहाँ पर लीवर किस सेंस में बोला गया है, जो जी रहा है उसके सेंस में, और हमारे बॉडी के पार्ट के सेंस में भी बोला गया है। तो हमको यहाँ पर हंसी आती है पढ़ के कि लिविंग को लीवर से रेफरेंस दिया गया है। तो ये बहुत ही चालाकी से, बहुत ही अच्छे से शब्दों के साथ खेला गया है, जिसमें हमको ये मीनिंग क्लियर होती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा पुन figure of speech है। ऐसे ही अगला figure of speech क्या है, द पर्सन, माफ़ कीजिएगा, अगला एग्जाम्पल क्या है, the person told the sexton and the sexton told the bell.
अब यहाँ पर जो पहला टोल्ड है उसका मतलब होता है बताना, और जो दूसरा टोल्ड है उसका मतलब होता है बजाना, है ना। यहाँ पर कितने मज़े से एक वर्ड को दूसरी तरह से यूज़ करके हमको ह्यूमर देने की यहाँ पर कोशिश की गई है। The person told the sexton, sexton से एक पर्सन ने बताया, और the sexton told the bell, और सेक्शन ने बेल बजाया, है ना, मज़े की बात। तो कुल मिलाकर पुन वहीं पे होता है जहाँ पर शब्दों का खेल हुआ हो किसी सेंटेंस में, मतलब हेर फेर हुआ हो या फिर उसी तरह से दूसरे वर्ड को यूज़ किया गया हो, जो कि हमको ह्यूमर देता है, एडमिरेशन देता है या फिर कोई सरप्राइज़ देता है। ठीक है, ये हो गया पुन। बढ़ते हैं अपने अगले figure of speech की तरफ, और वो है हमारा Paradox. दोस्तों Paradox क्या होता है, यहाँ पर लिखा हुआ है, पढ़ेंगे समझेंगे। A paradox is a statement which looks absurd and contradictory but is well founded. Paradox way statements होते हैं, या फिर किसी सेंटेंस को हम Paradox तब बोलेंगे जो कि दिखने में तो हमको बहुत एब्सर्ड लगते हैं, बहुत ही अजीब सा लगता है देखने में, जब उसको पढ़ते हैं बहुत अजीब सा हमको फीलिंग आती है, और उसमें कॉन्ट्राडिक्टरी होती है। कॉन्ट्राडिक्टरी यानी कि अपोजिट होता है, उसमें अपोजिट वर्ड्स होते हैं, लेकिन लास्ट में हमको क्या पता चलता है, बट इज़ वेल फाउंडेड, लेकिन हमको ये समझ में आता है कि बहुत ही अच्छा लिखा हुआ है। ठीक है, कैसे हम उसको समझेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ example, the child is the father of man. ये विलियम वर्ड्सवर्थ की लाइन है। आपने लाइन सुनी होगी कि सास भी कभी बहू थी, है ना। तो सास जो है वो कभी बहू थी, लेकिन अब जो बहू है वो भी कभी सास होगी, है ना। ऐसा मतलब बहुत ही रेयर केस में होता है, जो शादी नहीं करते या फिर जो जिनके बच्चे नहीं होते वो क्या ही सास होंगे। तो इसी तरह से जो the child is the father of man इस तरह से है कि हमको सुनने में तो एब्जर्ड लग रहा है, लेकिन आगे आने वाले टाइम में जो चाइल्ड है वो भी किसी मैन का, किसी पर्सन का फादर होगा ही, क्योंकि जो फादर है वो भी कभी चाइल्ड थे ही, है ना। तो इस तरह से यहाँ पर जो सेंटेंस दिया हुआ है वो एकदम परफेक्ट है, लेकिन हमको पढ़ने में एब्जर्ड लग रहा है, तो इसलिए ये Paradox का एग्जाम्पल है। ऐसे अगला सेंटेंस है, there is no one so poor as wealthy miser. अब यहाँ पर देखिए हमको कॉन्ट्राडिक्टरी देखने को मिल मिल रहा है, पुअर और वेल्दी, है ना। एब्जर्ड लग रहा है, पढ़ने में भी अजीब लग रहा है, लेकिन इसका अर्थ क्या हुआ, इसकी मीनिंग क्या हुई, there is no one so poor, यहाँ पे कोई भी उतना गरीब नहीं है जितना कि वेल्दी माइजर, एक अमीर और परेशान व्यक्ति है। तो एक अमीर व्यक्ति हो जो कि बहुत परेशान हो, उससे गरीब कोई नहीं है दुनिया में। तो ये हमको पढ़ने में भी सही लग रहा है, ये सही चीज़ लिखी हुई है, है ना। तो इसलिए हम समझेंगे कि जहाँ पर भी कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया होता है जो कि देखने में बहुत एब्जर्ड लगता है, कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, लेकिन वो लिखा सही होता है, उसकी मीनिंग बहुत अच्छी आती है, तो वहाँ पर हमारा Paradox होता है।
ऐसे हम अपने आज के इस वीडियो के लास्ट figure of speech की तरफ बढ़ेंगे तो वो है Antithesis. अब Antithesis क्या होता है समझेंगे। In antithesis one word और idea is set against the other to secure an effective contrast by balancing. यानी कि जहाँ पर हमको कोई भी एक वर्ड या कोई भी एक आइडिया इस तरह से सेट किया गया हो कि वो दूसरे आइडिया दूसरे वर्ड के अगेंस्ट हो, लेकिन जो इफ़ेक्ट आ रहा है, जो हमारे सेंटेंस से पढ़ने में मीनिंग आ रही है, उसको बैलेंस कर रहा हो। इसको हमको ऐसे समझ में नहीं आया होगा, एग्जाम्पल से समझेंगे तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल दिया हुआ है हमारा, united we stand divide we fall. हमने क्या पढ़ा कि हमको जहाँ पर भी कोई ऐसा आइडिया कि जो एक दूसरे को के अगेंस्ट हो, अब यहाँ पर यूनाइटेड और डिवाइडेड अगेंस्ट है, है ना। उसी तरह कॉन्ट्रास्ट हो, कॉन्ट्रास्ट भी अगेंस्ट का ही मतलब होता है, जो कि बैलेंस कर रहा हो। स्टैंड, फॉल, यूनाइटेड, डिवाइड, है ना। तो इस तरह से कुछ वर्ड्स होते हैं या फिर कुछ आइडियाज़ होते हैं जो एक दूसरे को बैलेंस करने के लिए यूज़ होते हैं। इस सेंटेंस को हम पढ़ेंगे और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जो पहला हमारा आइडिया है वो क्या दे रहा है, यूनाइटेड वी स्टैंड, अगर हम एक साथ रहेंगे तो हम खड़े रहेंगे। डिवाइडेड वी फॉल, अगर हम बटे तो गिर जाएंगे। तो यहाँ पर आइडिया एक दूसरे के कॉन्ट्रास्ट में है, है ना, लेकिन बैलेंस बराबर यहाँ पर बताया जा रहा है। क्यों? क्योंकि हम एक बार बता रहे हैं कि हम कैसे रहेंगे तो एक साथ रहेंगे, यूनाइटेड रहेंगे तो साथ में खड़े रहेंगे, लेकिन अगर हम डिवाइड हुए, अगर हम बटे एक दूसरे से तो हम गिर जाएंगे। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे से हमको क्लियर हो रहा है कि Antithesis क्या होता है। उसी तरह से अगला क्या है, to err is human, to forgive divine. यानी गलतियाँ करना तो ह्यूमन का काम है, ह्यूमन से गलतियाँ होंगी, लेकिन जो उनको मना कर, जो उनको फॉरगिव कर देता है, माफ़ कर देता है, वो एक डिवाइन पावर होती है, वो ह्यूमन से बढ़ के पावर होती है एक, है ना। तो यहाँ पर भी हमको दो अलग-अलग डिफरेंट आइडियाज़ मिल रहे हैं जो एक दूसरे के अगेंस्ट है। एक जगह गलती करने की बात हो रही है, एक जगह माफ़ करने की बात हो रही है, तो अगेंस्ट हुए ना, लेकिन फिर भी बैलेंस किस तरह से बनाया जा रहा है कि गलती हुई तो उसको माफ़ कर दो, क्योंकि गलतियाँ करना ह्यूमन का काम है, माफ़ करना एक डिवाइन पावर होती है, डिवाइन थिंग होती है। तो इस तरह से जहाँ पर भी हमको ऐसे आइडियाज़ मिलते हैं तो वो हमारा Antithesis होता है। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आई होगी। ऐसी और वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दें अगर वीडियो अच्छी लगी तो। मिलते हैं अगले वीडियो में नए से टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।